नमस्ते भारत, आज का वीडियो थोड़ा डार्क होने वाला है तो कृपया इसको साइंटिफिक टेम्परामेंट के साथ देखें, ये आपसे मेरा विनम्र अनुरोध है। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे गाय के गोबर से निकले हुए गेहूं की रोटी खाने से किसी महिला के लड़का पैदा होता है, इसके पीछे की Science जानेंगे। दूसरी बात, कैसे बिल्ली की जो पोटी है उससे निकली हुई कॉफी जो है वो सबसे वर्ल्ड की महंगी कॉफी बनती है और इसके साइंटिफिक बेनिफिट क्या है, इनको भी हम जानेंगे। तो शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। बाबा जी को तो सब जानते ही होंगे, इनका एक स्टेटमेंट आया मार्केट में कि गाय को गेहूं खिलाओ और फिर गाय सुबह जब गोबर करे तो उसमें से गेहूं को धो के अलग निकालो, फिर उस गेहूं का आटा बनाओ और उस आटे से रोटी बनाओ और उस रोटी को किसी महिला को खिला दो तो उसके लड़का होता है। ये मार्केट में बहुत चल रहा है। अब मैं हूं थोड़ा यार अलग टाइप का आदमी, मैं तुरंत जज किसी को नहीं करता। मैंने कहा थोड़ी इस पर रिसर्च की जाए, रिसर्च की जाए। फिर बाबा जी के इस बयान से मैंने रिसर्च की, मैंने कि कौन सी किताब में लिखा है ऐसा, कहाँ लिखा है ऐसा, यानी कि बाबा जी ने कहाँ से कहानी पकड़ी। तब मेरे को पता चला कि यार एक कहानी ये बहुत पॉपुलर है और ये मार्केट में चल भी रही है और इसका प्रोडक्शन भी बहुत अच्छा है, मार्केटिंग भी बहुत अच्छा है, इसका बिजनेस भी बहुत अच्छा है। सुनो क्या है, ये एक बिल्ला है जिसका नाम है सीवेट, इंडोनेशिया का बिल्ला ये थाईलैंड में पाया जाता है, जंगली जानवर है। इसको वहां के किसान पकड़ लाते हैं, पकड़ने के बाद कॉफी के खेत में घुसा देते हैं, वहां से ये कॉफी की चेरी सिलेक्ट कर करके खाता रहता है। खाने के बाद ये सुबह उठ के पोटी कर देता है, उसी पोटी को धुलकर इसमें से कॉफी बीन्स निकाल के वो किसान कूट देते हैं। जो कॉफी के दाने कूट के उसका पाउडर बना के मार्केट में सबसे महंगा कॉफी बेचते हैं। यही है वो सबसे महंगी कॉफी जो कि बिल्ले की पोटी से बनी हुई है। अब ये बिल्ले की शक्ल देखो, इसकी हल्की शक्ल देखो, सुअर से मिल रही है, ठीक है। अब इसको ये लोग पकड़ लाते हैं, फिर इससे ना कुछ सिलेक्टेड ये बीन्स अपने आप ही खाता है, ये लाल लाल खा लेता है, हरी हरी छोड़ देता है। तो जो इंसान का काम होता है सिलेक्शन का, वो कम हो जाता है, ये खा लेता है भाई। उसको खाने के बाद डाइजेस्ट करता है, इंटेस्टाइन से होके सुबह ये पोटी कर देता है। उसी पोटी में होता क्या है, ऐसा लोगों का मानना है कि एक माल्टिंग का प्रोसेस होता है जिसमें ये कॉफी जो है थोड़ी स्वादिष्ट हो जाती है, यानी कि उसके पेट में से निकल रही है, उसकी आंतों से निकल रही है ना ये कॉफी की सीड्स, तो उसकी कड़वाहट चली जाती है। जब ये लोग सुबह इसको धुलते हैं, फिर उसको कूटते हैं, कूटने के बाद पैकेट में पैक करके बेचते हैं। भाई सेल्स देखो इस कॉफी की, वर्ल्ड की सबसे महंगी कॉफी, कॉस्ट क्या है, ग्यारह सौ डॉलर पर किलोग्राम, और इंडियन रुपीस में देखा जाए तो इक्यानवे हजार तीन सौ रुपए की ये ओरिजिनल कॉफी मिलती है। अब ये जो वाइल्ड एनिमल है सीवेट, अब इन्हें भी बेचारों को परेशान किया जा रहा है इस कॉफी को बनाने के चक्कर में।
बहुत सारे बिल्ले जंगल से उठा लाए हैं, अब केज में बंद कर देते हैं, फिर उनको ये खिलाते हैं, सिर्फ सीड्स सीड्स खिलाते हैं, जैसे ये ज़्यादा सीड्स खाएं, है ना, ज़्यादा कॉफ़ी चेरीज खाएं, ज़्यादा खाएंगे ज़्यादा निकलेंगे, ज़्यादा उत्पादन होगा, प्रोडक्शन होगा, अब फिर वो मार्केट में ज़्यादा सेल्स होगी। इस कॉफ़ी का नाम है Kopi Luwak, तो आप सर्च भी करके देख सकते हो। जब मैंने इसकी थोड़ी सी रिसर्च की तो आप लोगों को लगता है इतनी महंगी कॉफ़ी है तो इसके कुछ ज़्यादा एडवांटेजेस होंगे। तो देखो यहाँ साफ साफ लिखा है specially coffee association of America S C A A, जो कॉफ़ी की चेकिंग करती है और उनके स्वाद अनुसार उनकी रेटिंग्स देती है। तो भाई इन्होंने साफ बोल रखा है कि ये जो कॉफ़ी है इसका एक कप उन्होंने पिया और काफ़ी सारी रिसर्च की, उसके बाद उन्होंने पता ये किया कि नॉर्मली अगर उस पेड़ पे से हार्वेस्ट कर लेते वो कॉफ़ी जो कि वो बिल्ले खा रहे हैं, उसका स्वाद ज़्यादा आ रहा है, जबकि बिल्ले से बनी हुई पोटी का जो कॉफ़ी का स्वाद है वो बिल्कुल भी घटिया है, अच्छा नहीं है बिल्कुल भी। ऐसा इन्होंने अपनी रिपोर्ट में बताया है, ये सब लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हो। फिर भी ये मार्केट में पता है क्यों चल रही है? क्योंकि ये अनोखे तरीके से बन रही है, इसका ट्रेडिशन कुछ अलग है। अब इसकी मार्केटिंग ऐसी चीज़, भाई बिल्ले की पोटी से बन रही है कॉफ़ी, ऐसी चीज़ों की मार्केटिंग बहुत ज़्यादा हो जाती है, लोग अंधविश्वास में पीते हैं, लोगों को समझ में नहीं आता। हालांकि साइंटिफिकली ये कोई चीज़ प्रूवन नहीं है, लेकिन फिर भी इसकी मार्केट में बहुत अच्छी डिमांड है और बहुत अच्छा बिजनेस मॉडल है ये, ठीक है। जैसे बिल्लौटे की पोटी की बनी हुई कॉफ़ी का कोई फ़ायदा नहीं है, ऐसे ही पुकी महाराज के द्वारा बताई हुई जो बात है गाय वाली, उससे जो अनाज निकलता है, उससे जो गेहूं निकलता है, उसको पीसकर आटा बनाकर उसकी रोटी खाने वाली, उससे लड़का या लड़की पैदा नहीं होता। लड़का और लड़की कैसे पैदा होता है जो हमें Science में पढ़ाया गया है, मैं आपको बताता हूँ। देखो होता क्या है जी, जैसे कि ये फीमेल है, फीमेल का जो अंडाशय होता है, ओवम होता है, उसमें क्या है, स्पर्म जाता है। अब स्पर्म ना, अब हमारी जो बॉडी है उसमें टोटल क्रोमोसोम 46 होते हैं। अब 46 क्रोमोसोम है, अगर उसका पेयर देखें, क्रोमोसोम मतलब गुणसूत्र, अब इसके जो जोड़े होते हैं वो 23 होते हैं। 23 में से एक ऐसा जोड़ा होता है जिसको बोलते हैं सेक्स क्रोमोसोम, यही जिम्मेदार होता है लड़का और लड़की पैदा कराने के लिए। अब ये जो सेक्स क्रोमोसोम होता है, जब हम मेल की बात करें, क्योंकि ये सेक्स क्रोमोसोम में एक जोड़ा है, ये जोड़ा एक्स और वाई से मिलके बनता है, और फीमेल में, मादा में ये एक्स और एक्स से मिलके बनता है। तो होता क्या है, जब ओवम में यानी कि अंडाशय में स्पर्म जाता है, तो अगर एक्स एक्स से मिलेगा, क्योंकि महिला के पास देखो दोनों एक्स एक्स हैं और पुरुष के पास देखो एक्स और वाई हैं, दोनों अलग अलग हैं, तो पुरुष ही जिम्मेदार है लड़का और लड़की पैदा करवाने के लिए, महिला जिम्मेदार नहीं है। अगर लड़का पैदा हो रहा है तो भी पुरुष की वजह से हो रहा है, अगर लड़की पैदा हो रही है तो भी पुरुष के क्रोमोसोम ही जिम्मेदार है उसमें। क्यों? क्योंकि इसका अगर एक्स स्पर्म एक्स से मिलेगा, यानी कि एक्स क्रोमोसोम एक्स से मिलेगा, तो इसका मतलब क्या होगा, एक्स एक्स पैदा होगा, यानी कि इन दोनों ने लड़की पैदा कर दी। लेकिन अगर इसका बाई, स्पर्म में बाई क्रोमोसोम एक्स से मिलेगा तो इसका मतलब ये हुआ एक्स और वाई मिल गए, एक्स और वाई मिलके फिर क्या पैदा होगा, लड़का पैदा होगा। तो इन दोनों ने किसको जन्म दिया, इन दोनों ने फिर जो है लड़के को जन्म दिया। अब कुछ किन्नर भी पैदा हो जाते हैं, ट्रांसजेंडर भी पैदा हो जाते हैं, तो उसका कारण क्या हो सकता है? देखो मान लो ये ओवम है, अंडाशय है, अब इसमें मेल का जो है स्पर्म जा रहा है, है ना। पहली बात तो देखो ये तो एक्स एक्स होता है, तो यहाँ तो एक्स ही पाया जाएगा, और यहाँ हो सकता है कि अगर थोड़ा सा एक्स चला गया तो ये तो एक्स एक्स हो गया, अगर इसके स्पर्म से थोड़ा सा बाई वाला हिस्सा भी चला गया, थोड़ा सा कट के क्रोमोसोम का, तो ये हो जाता है एक्स एक्स वाई, है ना। तो ये इससे पैदा होते हैं ट्रांसजेंडर, किन्नर पैदा होते हैं, यानी कि थोड़ा आदमी या औरतों वाले उसमें लक्षण आ जाते हैं। फिर उससे जो प्राइवेट पार्ट्स होते हैं वो चेंज हो जाते हैं, थोड़ा सा शरीर की बनावट चेंज हो जाती है, इसीलिए किन्नरों का जन्म थोड़ा सा अलग होता है। ये भी मानव का ही हिस्सा होते हैं, उनमें भाई साहब कोई उनकी प्रॉब्लम नहीं है, है ना, ये क्रोमोसोम की दिक्कत होती है पूरी। तो ये है इसके पीछे की Science. अब इसके पीछे की Science तो मुझे नहीं पता क्या है, आगे आने वाले सौ सालों में शायद इसके पीछे की Science कोई खोज ले तो मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ। अभी तक की रिसर्च में भाई साहब यही है कि बच्चे ऐसे पैदा होते हैं, लड़का और लड़कियां ऐसे पैदा होती हैं। तो कुल मिला के अंधा gyaan हमें नहीं लेना है, इसीलिए मैं यूट्यूब पर फ्री भी पढ़ा रहा हूँ भाई अब, है ना। जो लोग बड़े लोग देख रहे हैं उन्हें मेरा प्रणाम, वो अपने बच्चों को बताएं साइंटिफिक टेम्परामेंट के साथ। भाई साहब हम physics तो पढ़ाते ही हैं बिल्कुल एक्सपेरिमेंट के साथ। मेरा Hindi medium के लिए जो चैनल है, Hindi medium के लिए, उसका नाम है Sunny Yadav sir Hindi, Sunny Yadav sir Hindi. और इंग्लिश मीडियम के लिए जो चैनल है वो Fun in Pathshala है, इंग्लिश मीडियम के लिए Fun in Pathshala। इनके सबके डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे, आप लोग जरूर देखना। Thank you. अगली वीडियो में इसी तरीके से मिलेंगे, जब तक के लिए बाय बाय, टाटा।